हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज बालों के लिए रामबाण रेमेडी हम तैयार करने वाले हैं। दोस्तों, उसके लिए सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है जो कि बालों की हेल्थ के लिए बहुत अहम रोल अदा करती हैं। सबसे पहले जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह है तुलसी का पौधा। हमारे भारत में हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत पवित्र माना जाता है, पूजा की जाती है तुलसी के पौधे की। ये बहुत ही औषधि गुणों से भरपूर होता है। तुलसी के पत्तों में दोस्तों vitamin A, C, calcium, magnesium, potassium, iron भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तुलसी के पौधे में दोस्तों antioxidants, anti inflammatory, anti bacterial, anti fungal जैसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि बालों की हेल्थ के लिए बहुत लाभकारी रहती हैं। बालों को काला करने में, बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में, गंजेपन की समस्या को दूर करने में, बालों का झड़ना रोकने में, बालों की जड़ों को मजबूत करने में तुलसी के पत्ते जो हैं वो बहुत ही गुणों से भरपूर होते हैं। डैंड्रफ की समस्या है, बाल रूखे सूखे बेजान से हैं, चमक नहीं है बालों में, तो आपको बहुत ही गजब के लाभ मिलते हैं तुलसी के पत्तों से। तो इसकी रामबाण रेमेडी तैयार करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें जितना भी हो सके। तो तुलसी के पत्ते लीजिए, तुलसी के पत्ते इतने लीजिए कि कम से कम दो चम्मच इनका रस हमें मिल जाए।
तो इस तरीके से दोस्तों तुलसी के पत्तों को पीसने के बाद एक कपड़े की हेल्प से निचोड़कर इन पत्तों का रस निकाल लेंगे। पत्तों का रस निकालने के लिए दोस्तों मैंने नेट के कपड़े का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप सूती मलमल के कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कपड़े की हेल्प से इस तरीके से निचोड़कर तुलसी के पत्तों का रस निकाल लेंगे। मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में पत्तों को पीसा है ज़्यादा रस लेने के लिए, क्योंकि इस रेमेडी को मैं ज़्यादा मात्रा में बनाने वाली हूँ। और लास्ट में हमें चाहिए दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं हमारे बालों के लिए, स्किन के लिए और हेल्थ के लिए बेहद गुणकारी दही कर्ड। आज के समय में दोस्तों आप छोटे से बच्चों के बाल सफेद देख लेंगे, लेकिन जो हमारे बड़े बुजुर्ग थे उनके बाल ताउम्र हेल्दी रहते थे, समय से पहले सफेद नहीं हो, होते थे, लंबे घने मजबूत रहते थे उनके बाल, क्योंकि उस समय दोस्तों पहले के ज़माने में दोस्तों साबुन शैम्पू का इस्तेमाल तो किया नहीं जाता था। नेचुरल तरीकों से, मतलब नेचुरल चीज़ों से, जैसे दही हो गया, मुल्तानी मिट्टी वगैरह, इन नेचुरल चीज़ों से वो अपने बालों को धोया करते थे, जिसके कारण उनके बाल समय से पहले सफ़ेद नहीं होते थे, लंबे और घने मजबूत रहते थे, हेल्दी बने रहते थे। तो दही का इस्तेमाल पहले के ज़माने में दोस्तों बालों पर जरूर किया जाता था। तो दही हमारे बालों के लिए इतना ज़्यादा गुणकारी है।
आप में से कुछ व्यूअर्स के मन में ये डाउट होगा कि अभी सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं, दही नुकसान करेगा, सर्दी जुकाम हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आयुर्वेद के अनुसार दही की तासीर गर्म मानी जाती है, तो आप बिना डाउट दही का इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेमेडी के लिए।
इस रस में ऐड करेंगे दही, हम इतना लेंगे जितना तुलसी के पत्तों का रस होगा। अगर दो चम्मच आप तुलसी के रस के ले रहे हैं तो दो ही चम्मच दही के जाएंगे। यहाँ पर तकरीबन छः से सात चम्मच तुलसी का रस है, तो सेम मात्रा में इसमें दही जाएगा।
और अच्छे से मिक्स करेंगे दोस्तों। आप चाहे तो फिर से आप इसे मिक्सी में चला सकते हैं इनको अच्छे से फेंटने के लिए, अच्छे से मिक्स करने के लिए। और स्पून की हेल्प से भी आप इस तरीके से दोनों चीज़ों को मिक्स करके एक स्मूथ सा आप सीरम तैयार कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद दोस्तों कम से कम हम इस मिश्रण को 15 से 20 मिनट तक रेस्ट के लिए रखेंगे और 15 से 20 मिनट के बाद इसे हम क्लीन बालों पर अप्लाई करेंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे।
इसे लगाने से पहले मेक श्योर अपने बालों को क्लीन कर ले, धूल मिट्टी तेल वगैरह आपके बालों पर ना हो। क्लीन बालों पर सेक्शन बाय सेक्शन बालों की जड़ों से लेकर बालों की पूरी टिप तक इस सीरम को आप लगाएंगे, स्पेशली बालों की जड़ों पर, ता-, ताकि इसका पूरा न्यूट्रिशन आपके बालों की जड़ों के अंदर तक जा सके और बालों को भरपूर पोषण मिल सके। जो भी बालों की समस्या है, बाल सफ़ेद हैं, बाल झड़ते हैं, बालों की ग्रोथ नहीं बढ़ती, बाल बहुत रूखे सूखे बेजान से कमज़ोर हैं, तो इन सभी समस्याओं को दूर करके बालों को हेल्दी करने में ये सीरम आपकी हेल्प कर सके। तो इस सीरम को दोस्तों आप कम से कम दो घंटे तक लगा कर रखेंगे। उसके बाद आप हो सके तो शैम्पू का इस्तेमाल ना करें, सादे पानी से अपने बालों को धोएं। अगर आपको बालों को धोना ही है शैम्पू से तो किसी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को धोइएगा। हफ्ते में दो बार आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है। सात से लेकर आठ महीने लगातार आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करेंगे, आपको धीरे-धीरे बेस्ट रिजल्ट्स मिलना शुरू होंगे। तो हफ्ते में दो बार सात से लेकर आठ महीने लगातार इसका इस्तेमाल कीजिए। Thank.